नमस्कार मैं जिम कुरेशी स्वागत है आपका एन्टीवी में सीलिंग के कारण पूरी दिल्ली के व्यापारी परशान है इसी केशलते राम नीला मैदान में एक महा रेली का आयोजन किया गया भारी संकिह में व्यवसाइक प्रतिष्ठानों एवं 3,000 से ज्यादा के दिल्ली व्यापारी बंद के अंतरगत इसरेली में उपस्ति रहे व्यापारियों ने इसरेली का हिस्सा अपने परिवार के सदस्यों को भी बनाया इस्रेली में महिलाएं वा बच्चे भी मौझूद रहे देखिए हमारे समवादाता मुकेश गुपता की ये रिपोर्ट एक साथ इखटे हुए हैं ताकि वे अपना विरोज जाहिर करकर सरकार का ध्यान अपनी और आगर्सित कर सके हैं क्यूंकि कहा जा रहा है कि ये जो पूरा सीलिंग का सिल्सला है वे दिल्ली हाई कोड द्वारा उनकी मौनेटिंग कर्मेटी जो बनाए गई है वे कर रही है इसलिए आज काफी भारी संक्या में राम डिल्ला मैदान में अपनो जाहिर करने के लिए वे पारी मौझूथ है मैं कैमरमेन से कूँंगा जरह दिखाएं किस तरह से आज जो बनाशिया वह इस राम डिल्ला मैदान में मौझूथ है आप देख सकते हैं इस पूरे रामजिले मैदान को काफी भारी संक्या में जो है पूरे दिल्ली से जो वैपारी है या मौझूद है और वे अपना विरोध परदशन जाहिर कर रहा है ताकि सरकार उनकी तरफ द्यान दे और जो उनकी सीलिंग की गई है वे रोखी जा सके और लगबग 3000 दुकाने अब तक दिल्ली में सील की जा चुकी है जिनकी डी सील हो जाए इसलिए ये विरोध परदशन किया जा रहा है और सरकार से मांग की जा रही है इस पूरे सिलसले में हस्चेप करे केंदर सरकार भी और दिल्ली सरकार भी आज बंद के दौरान पूरी दिल्ली से यहां व्यापारी पहुँचे इन व्यापारियों को एंजुट कर महारेली का आयोजन कैट के राष्टे महामंत्री प्रवीन खंडेलवाल ने किया इस महारेली के मंच पर दिल्ली के विविन व्यापारी संगटनों के अध्यक्ष वकील है और यह व्यापारी सीलिंग के नामबर सरयाम अपमानित हो रहे हैं लिए आज का बंद अभूतपूर्वे रैली अभूतपूर्वे आज व्यापारी नहीं व्यापारी की महिलाएं बच्चे कर्मचारी सब आज कर दोलन में शामिल हैं और हमें रगता है कि इसका दबाओ सरकार पर पड़ेगा और हमारी मांगेगी सीलिंग पर रोग लगाने का अध्यादेश या बिल संसत में लाए सरकार और वहीं दिल्ली विधानसभा में भी सीलिंग पर रोग का बिल पारित होकर के केंज सरकार को मंजूरी के लिए बेजें 358 सड़कों को आज के विधोप परतेशन जो आप देख रहे हैं हजारों की संख्या में हमारे वेपारी माही कठा है इस बात का सबूत है कि पुद्विर दिल्ली के वेपारी कितना परहशान है आज दिल्ली के नुकर से कोने कोने से लोग यहां पर आये हुए हैं उनके करमचारी भी उनक प्रशपती भावनी पहुंचेगा लोगसता बहुनी कोने हार अहरे कमचे हैं हम तो है के इता है कि गौर्वर्मेंट ने चलाना कि दे लोग और अगो किसी मुड़की कुशाली होती है वह बिजनस मेनों से नजर आती है अगर बिजनस मेर कुछाल नहीं हो सकता मैं इद्रीस खान बोला हूं एसोशेशन का सदर एंडी किराब जूर लीगा यहां पर इलाके के अंदर कर्वेशन चार्ज मांग रहा है जो छोटे-छोटे ठीये हैं उनसे भी मांग रहा है और कार पार इस मौके पर विश्वास नगर के बीजेपी विधायक ओंग प्रकार शर्मा भी विपारियों के बीच पहुंचे और एंटीवे से बात की देखिए क्या कुछ कहा विधायक ने आज दिल्ली के वैपारियों के साथ मौनिटरिंग कमेटी उनके नागरी कदिकारों को हनन कर रही है अब ये मामला वैपारियों का नहीं रहे गया है अब मामला ये है कि सम्विधान समवत जो नागरी कदिकार है मौनिटरिंग कमेटी और मौनिटरिंग कमेटी के दुवारा नियुक्त किये गए लोग जो सड़के नोटिफाई नहीं है वहाँ पे नोटिफ देकर कॉंपिटेंट अधिकारी कॉर्पेशन के उन लोगों से कनवर्जन चार्ज लेते हैं और जब कनवर्ज चार्ज लेने के बाद उन दुकानों को सील किया जाता है ये अनजस्टिस है ये उनके नागरी कदिकारों को हननन है दूसरी बात किसी भी दुकान को सील करना चाहिए वो कनवर्जन चार्ज की वज़य है या और कोई वज़य है उसको नोटिस दिया जाना चाहिए कम से पास दिन का और उसको उसके कागज दिखाने और उसको अपना पक्ष रखने का समय दिया जाना चाहिए आज monitoring जो committee कर रही है ये मनमानी है इसके अलावनों एक जजिया कर लगाया हुआ है जिसकी भी दुकान seal करते हैं चाये वो सही है या गलत है एक लाख रुपे की जो processing चार्ज है ये भी समिदान सम्वत नहीं है और ये जजिया कर रहे है और दिल्ली के नागरिकों को आतंक वा है व्यापारियों की परिशानियों को देखते हुए सरकार को इस और ध्यान देना शाहिए हमारी खास रिपोर्ट में फिलाल इतना ही दीजिये हमें इजास्त नमस्कार